जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे से होंगे। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक शैक्षिक प्रशासन के बारे में जानेंगे, इसकी अर्थ, परिभाषा, विशेषता, क्षेत्र, प्रकृति और इसके मुख्य सिद्धांत के बारे में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले समझते हैं कि शैक्षिक प्रशासन होता क्या है। दोस्तों, इससे पहले कि हम किताबी भाषा में देखें कि शैक्षिक प्रशासन को क्या कहा गया है, आप पहले इसको समझिए कि शैक्षिक प्रशासन के बारे में क्या कहा गया है। देखिए, वास्तव में प्रबंधन का काम होता है कि केवल नीति निर्धारण करना, जबकि प्रशासक का क्या कार्य होता है कि उन्हीं नीति योजनाओं को धरातल पे लागू करना, कार्य रूप में उसको प्रतिपादन करना, ये कार्य होता है किसका? शैक्षिक प्रशासन का। अब एक चीज़ समझिए, आपने अक्सर सुना होगा पुलिस प्रशासन, ठीक है। पुलिस प्रशासन का क्या कार्य होता है? जो भी कानून संसद में बनाए जाते हैं उस कानून को धरातल पे लागू करना, ताकि पूरे देश में कानून व्यवस्था बनी रहे, ठीक है। ठीक उसी प्रकार से प्रबंधन जो भी शिक्षा संबंधित नियम कानून और जो भी वो अपने आदेश देते हैं उसी को शिक्षा में लागू करना, ताकि शिक्षण प्रक्रिया एक सामान्य रूप से चलती रहे, अच्छे से चलती रहे, यह कार्य करता है प्रशासन। अब इसके अर्थ को समझिए। एग्जाम्स में अगर आपसे पूछता है शैक्षिक प्रशासन का अर्थ बताइए या शैक्षिक प्रशासन के शाब्दिक अर्थ, तो आप आसानी से बसा बना सकते हैं कि शैक्षिक प्रशासन दो शब्दों से मिलकर बना है, शैक्षिक प्लस प्रशासन, और प्रशासन को हम अंग्रेजी में कहते हैं एडमिनिस्ट्रेशन। और एडमिनिस्ट्रेशन क्या है दोस्तों? एडमिनिस्ट्रेशन किस शब्द से मिलकर बना है? एडमिनिस्ट्रेशन मिनिस्टर शब्द से मिलकर बना है, जिसका मतलब होता है कि सेवा में सदा लगे रहना, सेवा में बने रहना। मिनिस्टर का शाब्दिक अर्थ होता है, मिनिस्टर एक लैटिन भाषा का शब्द है। अब इस प्रकार से प्रशासन का क्या अर्थ हुआ? प्रशासन का अर्थ हुआ कि अपने अधीनस्थ सेवा में रहना, सेवा में लीन रहना। अब यही कहा गया कि लोग प्रशासन और प्रबंध को हमेशा एक ही समझते हैं, लेकिन शिक्षाविद एक ही अर्थ के रूप में प्रयोग नहीं करता, ठीक है। प्रशासन का क्या काम होता है कि जो भी प्रबंधन के द्वारा नीतियाँ निर्धारित की जाती है उसको धरातल पर लागू करना। तो अगर आपसे प्रशासन का शाब्दिक अर्थ पूछे तो इस प्रकार से लिखिए, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो समझने वाली बात है ना वो यहाँ है, आप इसको देखिए। शैक्षिक प्रशासन अनेक प्रशासन में से ही एक है, परंतु अन्य प्रशासन की अपेक्षा इसके कार्यों में अधिक सावधानी बरती जाती है, ठीक है। जैसे पुलिस प्रशासन हो गया, उसी प्रकार से शैक्षिक प्रशासन भी एक प्रकार का प्रशासन है। अब देखिए, छह वैज्ञानिक धारणाओं के साथ साथ नैतिक मूल्यों का भी पालन करना होता है। इसमें यह विद्यालय के अंतर्गत अपने कार्यों का संपादन करता है। जैसे कि हम अब जानते हैं कि विद्यालय समाज का लघु रूप होता है, अर्थात यह विद्यालय के साथ साथ सामाजिक विचारधाराओं को नियंत्रण कर उनका विकास करने में अपनी अहम भूमिका का निर्वहन करता है। अब देखिए, यह शिक्षक और छात्रों के मध्य अधिगम योग्य वातावरण का निर्माण करता है, ठीक है।
ऐसे वातावरण का निर्माण करता है जिससे शिक्षक के द्वारा छात्र अधिक से अधिक समझ पाएँ, जिससे शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को प्रभावशाली बनाया जाता है। यह विद्यालय के समस्त कार्य हेतु आवश्यक सामग्री का प्रबंध करना, साथ ही साथ शिक्षा की क्रियान्वित व्यवस्था एवं समय सारणी का निर्माण करने में अहम भूमिका निभाता है। एक चीज़ समझिए, आपने अक्सर सुना होगा कि सर्दियों में, ठंडी में क्या होता है, प्रशासन के द्वारा कभी-कभी स्कूल छुट्टी कर दी जाती है। पेपर में आता है कि प्रशासन ने 1 जनवरी से 5 जनवरी तक स्कूल को बंद किया। क्यों? क्योंकि उसको पता है कि ठंडी की वजह से बच्चों में क्या हो सकती है, तकलीफ हो सकती है, परेशानी हो सकती है। इसीलिए प्रशासन क्या कर देता है, इस चीज़ को स्कूलों में कह देता है कि आप अभी स्कूल को बंद रखिए। तो ये सारी चीज़ें क्यों? ये सारी चीज़ें एक अच्छे वातावरण के लिए, ताकि स्कूल्स में जो भी चीज़ें हो वो अच्छी से चलती रहे। अब यह प्रशासन छात्रों के व्यक्तित्व निर्माण हेतु भी प्रयास करता है और साथ ही साथ को करिकुलम एक्टिविटीज़ का भी प्रबंध करता है। आपने अक्सर देखा होगा कि प्रशासन भी आपको बताता है कि आप बच्चों को इतने से इतने समय, आप वो समय सारणी प्रशासन ही निर्धारित करता है। ऐसा नहीं कि सर्दियों में कोई रात को बुला ले या कोई सुबह बुला ले। तो स्कूल्स के भी एक टाइम सेट होता है जो कि प्रशासन बताता है कि आप सुबह 8 बजे से 2 बजे तक ही बता सकते हैं, गर्मियों में इतने बजे से इतने बजे तक आप बच्चों को छुट्टी देंगे, नहीं बुला सकते। तो ये सारी कार्य कौन करता है? प्रशासन हमें बताता है। अब आइए, प्रशासन तो समझ गया कि प्रशासन के कार्य, अब प्रशासन और किन किन क्षेत्रों में कार्य कर सकता है, इसको एक एक बार देख लीजिए। शिक्षण प्रक्रियाओं की योजना का निर्माण करने में, ठीक है, कि शिक्षण प्रक्रिया कब से कब तक होती है और किस तरीके से होगी, ठीक है। शिक्षण प्रक्रिया को नवीन उपकरण एवं उपागमों के माध्यम से अधिक से अधिक आपने देखा होगा कि पहले प्राथमिक विद्यालयों में कंप्यूटर नहीं था, लेकिन अभी कंप्यूटर आ गया। तो ये प्रबंधन ने योजना बनाई कि अब प्राथमिक विद्यालयों में कंप्यूटर होनी चाहिए, तो शैक्षिक प्रशासन इस चीज़ को लागू कर देगा, ठीक है। अगला अगर हम करेंगे मानवीय संबंधों की स्थापना में, पहले आपने देखा होगा कि पहले प्राथमिक विद्यालय में बच्चों को मारा जाता था, मतलब उसे दंडित किया जाता था। आजकल ये सारी चीज़ें नहीं है, आजकल कोई कर दे तो प्रशासन उनको सस्पेंड कर देगी। तो ये सारी चीज़ें क्या है, मानवीय संबंधों की स्थापना में प्रशासन का क्षेत्र है, प्रशासन इसको लागू करता है। अध्यापकों की नियुक्ति एवं सेवा सुरक्षा, ठीक है, अध्यापकों की जो भी पेंशन हुए उनकी नियुक्ति के बारे में कि उनके डॉक्यूमेंट सही हैं कि नहीं, अगर अध्यापक कोई गलत तरीके से आ जाता है उनके ऊपर उनके ऊपर जांच पड़ताल करना, ये सब क्या कार्य है, प्रशासन का कार्य है, क्षेत्र है। शैक्षिक प्रशासन के क्षेत्र में अगर आप देखेंगे, शिक्षण पद्धति के संबंध में जानकारी प्रदान करना कि शिक्षण पद्धति कैसे चल रही है, और ये ले जाके प्रबंधन को देना ताकि प्रबंधन उसमें क्या कर सके, सुधार कर सके। अगला हम देखेंगे दोस्तों, दो पॉइंट और बचे हैं, शैक्षिक समस्याओं का समाधान करने में और भौतिक तत्वों का संगठन करने में। जैसे मान लीजिए कि स्कूल में बच्चों को उनको बैग मिले कि नहीं, उनको पुस्तकें मिली कि नहीं, सारी चीज़ें, उनका हैंडपम्प सही चल रहा है कि नहीं, ये प्रशासन इन सारी चीज़ों को क्या करता है, देख रेख करके प्रबंधन को भेजता है, और नहीं रहती है तो उस चीज़ों का क्या करता है, प्रबंध कराता है, वहाँ पर चीज़ें वो लगवाता है। आइए इसको पढ़ लेते हैं। शैक्षिक प्रशासन के अंतर्गत विद्यालयों में संचालन हेतु धन की व्यवस्था करना एवं खेल के मैदान का निर्माण करना, और भी चीज़ें हो सकती हैं, खेल सामग्री का निर्माण, लाइब्रेरी के निर्माण, पुस्तकालय के निर्माण, बैग का बैग की व्यवस्था, ये सारी चीज़ें का देख रेख कौन करता है, शैक्षिक प्रशासन, ये उनके कार्य क्षेत्र हैं।
अब हम देखेंगे दोस्तों कि शैक्षिक प्रशासन के उद्देश्य क्या होंगे। बिल्कुल उसी से मिलता जुलता आपने जो भी पढ़ा वही तो शैक्षिक प्रशासन का उद्देश्य हो सकता है, जैसे शिक्षा संबंधित कार्यों का संपन्न करना, ठीक है, तथा शिक्षा के क्षेत्र में कार्यरत व्यक्तियों की सहायता करना, समाज में सभी बालकों के समुचित विकास के लिए उपयुक्त पर्यावरण को तैयार करना, आवश्यक सामग्री साधन जुटाना, शिक्षा संबंधी नीति, वही चीज़ें फिर से वही आ रही है। तो ये उसके उद्देश्य, अभी कार्य क्षेत्र में आप जो कार्य करेंगे उसी उद्देश्य से तो कार्य करेंगे। तो शिक्षा संबंधित नीतियों के तथा परियोजनाओं को बनाए तथा उन्हें क्रियान्वित करना और शिक्षा के प्रत्येक स्तर पर शैक्षिक कार्यक्रम, क्रियाकलाप तथा गतिविधियों को भली भांति संचालित करना, ठीक है। तो ये हो गए दोस्तों हमारे टोटल शिक्षा के उद्देश्य। इसको आप स्वयं से लिखिएगा अपने मन से, ठीक है। आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट जो देखना है दोस्तों वो है यहाँ की इनकी कार्य उपयोगिता। कार्य उपयोगिता भी काफ़ी सिमिलर होगी। और इसके बाद हम देखेंगे शैक्षिक प्रशासन के सिद्धांत जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखिए इनकी उपयोगिता क्या है कि यह चरित्र का निर्माण में सहायक है, शैक्षिक तत्वों के संतुलित बनाने में, ओके। शैक्षिक प्रशासन के कार्यों में मानवीय गुणों का विकास होता है, शैक्षिक शिक्षा समाज हेतु उपयोगी बनता है और शिक्षा प्रक्रिया का संचालन सुगमता से होता है, सरलता से होता है और अच्छे से होता है और लोकतांत्रिक विचारधारा का विकास होता है। ये उपयोगिता रही, ये ये भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन आप इसको स्वयं लिख सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है जहाँ पे शैक्षिक प्रशासन के आधारभूत सिद्धांतों को हमें देखना है कि अब सिद्धांत क्या है। अब सिद्धांत को थोड़ा समझिए। पुलिस प्रशासन के भी एक सिद्धांत है कि वो इस सिद्धांत पे काम करेगा, पूरे देश में कानून व्यवस्था बनी रहेगी, हर एक समाज के वर्ग के बच्चों को इन, सॉरी लोगों को इंसाफ मिलेगा। तो ये पुलिस प्रशासन के सिद्धांत हो गए। ठीक उसी प्रकार से शैक्षिक प्रशासन के भी कुछ सिद्धांत हैं। सिद्धांतों में व्यक्ति की महत्ता, मतलब जो बालक है उसकी इम्पोर्टेंस आपको समझनी पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि केवल शिक्षा फाइल केंद्रित हो गए, केवल फाइलों पे दिख रहा है कि हाँ इतने बच्चे हैं, फाइलों पे हमें दिख रहा है कि स्कूल्स में बैग बट गए, फाइल में हमें दिख रहा है कि मिड डे मील खाना बन रहा है, लेकिन धरातल पे कोई चीज़ नहीं है। तो इनका सिद्धांत है शैक्षिक प्रशासन की कि जो भी नीतियाँ शैक्षिक प्रबंधन के द्वारा लागू की जाएंगी उनको धरातल पर लागू करना, ये इनका सिद्धांत है कि व्यक्ति की महत्ता जिस कार्य के लिए की जाती है उस व्यक्ति तक पहुँचनी चाहिए। शिक्षा फाइल केंद्रित न होकर व्यक्ति केंद्रित होनी चाहिए, जिसके लिए यह आवश्यक है कि शिक्षा द्वारा व्यक्तियों के शारीरिक, मानसिक, भावात्मक, आध्यात्मिक तथा सौंदर्यात्मक गुणों का विकास किया जाए। बालक की प्रकृति, शक्ति, क्षमताओं, योग्यता तथा रुचि आदि का ज्ञान प्राप्त कर विद्यालय के पाठ्यक्रम, समय सारणी, शिक्षण विधि, शिक्षक कार्यक्रम, सज सज्जा, फर्नीचर आदि प्रबंध करने में से व्यक्ति का सर्वांगीण विकास संभव है। इसके अतिरिक्त शैक्षिक प्रशासकों की क्षमता तथा रुचि आदि का विकास करने में उनकी कार्यकुशलता का विकास होगा। तो ये व्यक्ति की महत्ता कि आप बालक की महत्ता को समझे, उसके लिए सारे कार्य क्रियान्वित करें। शिक्षा दर्शन पर आधारित होनी चाहिए, ठीक है। शिक्षा प्रशासन उचित शिक्षा दर्शन पर आधारित होनी चाहिए। दर्शन शिक्षा प्रशासन का पथ प्रदर्शक होता है तथा उद्देश्य निर्धारण करता है, जिसके आधार पर विद्यालय का मार्गदर्शन होता है, जिससे वह उचित वातावरण उपस्थित करने के लक्ष्य को प्राप्त कर सके। तो शिक्षा का सिद्धांत यह है कि शिक्षा दर्शन पर आधारित होनी चाहिए।
क्षमताओं के अनुसार कार्य विभाजन का सिद्धांत होना चाहिए। क्षमता से अर्थात आप शिक्षक से भी लगा सकते हैं और बालक से भी लगा सकते हैं कि एक शिक्षक को इतना ज़्यादा कार्य न दे दें या फिर एक बालक को इतना ज़्यादा गृह कार्य न दे दें कि वो कर ना पाए। तो शैक्षिक प्रशासन का एक और सिद्धांत ये है कि क्षमताओं के अनुसार कार्यों का विभाजन होना चाहिए। बालक प्रधान शैक्षिक प्रशासन सिद्धांत। देखिए, शिक्षा व्यवस्था में बालक प्रधान, चाइल्ड सेंटर्ड हम जिसको कहते हैं, चाइल्ड सेंटर्ड तो हमेशा होना चाहिए। कोई भी कार्य करने से पहले आपको इस बात को चेक करना है कि बालक की क्षमता क्या है, ठीक है। जैसे कि आ, उसकी मूल प्रवृत्ति, बुद्धिलब्धि मतलब आईक्यू, क्षमता, रुचि, योग्यता, समृद्धि, कल्पना आदि की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, तब विद्यालय के पाठ्यक्रम, पाठन विधि, समय, सामग्री, इन सब का निर्माण करेंगे। तो कहने का मतलब बालक प्रधान है, बच्चा महान है, चाइल्ड सेंटर्ड ये सिद्धांत रहता है शैक्षिक प्रशासन का। दोस्तों और भी बहुत सारे सिद्धांत हैं, इसकी कोई फिक्स निश्चित सीमा नहीं है, लेकिन हाँ जो मुख्य जो मुख्य सिद्धांत है वो हमने आपके सामने पेश किया। अगला है लचीलापन, स्थिरता तथा अनुकूलन का सिद्धांत। इसका मतलब क्या हुआ, देखिए आप पाठ्यक्रम को इतना कठोर ना बना दें कि कोई उसे पूर्ण ना कर पाए, या इतना आसानी से ना बना दें कि कोई भी उसे शामिल कर ले, या फिर कोई ऐसा पाठ्यक्रम ना बना दे कि वो कभी बदल ही नहीं सकता है, या फिर कोई इतना आसान भी पाठ्यक्रम ना बना दे कि कभी बदल सकता है। तो लचीलापन होनी चाहिए, लेकिन उसके अंदर स्थिरता भी होनी चाहिए और अनुकूलता भी होनी चाहिए। उसी को कहा गया कि विद्यालय को ऐसा होना चाहिए कि आवश्यकताओं तथा उद्देश्यों के आधार पर प्रबंध तथा कार्यक्रमों में कठोरता न हो, ठीक है, वरन लचीलापन हो, जिससे समय के साथ साथ परिवर्तन किया जा सके, तथा ऐसा भी न हो कि उसमें कोई स्थिरता ही ना हो, जब चाह बदल दिया, वरन समय की अनुकूलता के साथ साथ परिवर्तनशील होना चाहिए, जिसका स्थानीय तथा राष्ट्रीय हित को ध्यान में रखा जा सके। तो ये हो गए टोटल दोस्तों शैक्षिक प्रशासन के सिद्धांत, और इस वीडियो को हम यहीं ख़त्म करेंगे। आपको एक चीज़ मैं आपको बता दूं, शैक्षिक प्रशासन के सिद्धांत की जो पॉइंट्स हैं ना, इसके अलावा भी बहुत सारे पॉइंट्स हैं बुक्स में दिए गए हैं, लेकिन सबको याद करना थोड़ा सा संभव नहीं, लेकिन असंभव तो कुछ भी नहीं होता, लेकिन थोड़ी सी मुश्किल है। तो मैंने जो मुख्य पॉइंट थे वो हमने आपके सामने रखा। आप प्लीज़ इसके स्क्रीनशॉट लेते चले। शैक्षिक प्रशासन के सिद्धांत में एक लचीलेपन का सिद्धांत हमने देखा, हमने बालक प्रधान की सिद्धांत देखी, क्षमताओं के अनुसार कार्य विभाजन और शिक्षा दर्शन पर आधारित और व्यक्तित्व का महत्व, ये हो गए हमारे शैक्षिक प्रशासन के सिद्धांत। ठीक उसी प्रकार से दोस्तों अगर उपयोगिता की बात करें तो उपयोगिता तो आप स्वयं से लिख सकते हैं कि शैक्षिक प्रशासन का इस्तेमाल क्यों किया जाता है, उसके कार्य क्या है, चरित्र निर्माण, शैक्षिक तत्वों का संतुलन, मानवीय गुणों की मानवीय गुणों का विकास, शिक्षा को समाज हेतु बनाना और शिक्षा प्रक्रिया संचालन और लोकतांत्रिक विचारधारा, ये इसकी उपयोगिता और उद्देश्य बिल्कुल वैसे ही जो इसके छह कार्य क्षेत्र हैं, क्योंकि कार्य क्षेत्र ही उद्देश्य को ध्यान में रख के किया जाता है। तो इनके कार्य क्षेत्र क्या थे? प्रशासनिक क्षेत्र, भौतिक तत्वों का संगठन, शैक्षिक समस्याओं का समाधान, शिक्षण पद्धति के संबंध में जानकारी प्रदान करना, अध्यापकों की नियुक्ति एवं सेवा सुरक्षा, मानवीय संबंधों की स्थापना और शिक्षण प्रक्रिया की योजना का निर्माण करना। दोस्तों ये हो गए इनके क्षेत्र। अब आपसे एक रिक्वेस्ट, आपके पास जो भी बुक हो, जो भी बुक हो ना, उस बुक में जाइए और शैक्षिक प्रशासन को आज ख़त्म कर दीजिए। इनके अर्थों को देखिए, बिल्कुल यही चीज़ें मिलेंगी और अर्थ के साथ साथ इनके क्या क्षेत्र हैं, इनके क्या कार्य उपयोगिता हैं, इनके क्या उद्देश्य हैं, इनके क्या सिद्धांत हैं, और आज इस टॉपिक को ख़त्म कर दीजिए। ठीक है, फिलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। इस वीडियो को ख़त्म करेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ कि चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी और जब समझ में आ गई होंगी तो आपको अपने शब्दों में लिखना है, बस इन सारे हेडिंग्स को याद रखिएगा। ठीक है, तो दोस्तों इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। मैं उम्मीद करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर हाँ तो प्लीज़ कमेंट में मुझे जानकारी ज़रूर दें कि यह वीडियो आपको कैसी लगी, ताकि मैं और मेहनत करूं और, और आपके लिए वीडियोज़ बनाऊं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, बहुत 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 शुक्रिया। अगर अभी तक आप चैनल से नहीं जुड़े हैं तो सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ें, वीडियो को लाइक करें और दूसरों तक शेयर करके मुझे थोड़ी हेल्प करें। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।